आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Siddhant Agnihotri, StudyGlows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। लो भाई, बहुत बड़ी खुशखबरी, जीएसटी तो लगातार बढ़ता ही जा रहा है। Month on month GST collection में इतनी वृद्धि। देखिए, जब जीएसटी आया था तो इस पे बहुत ज्यादा बवाल मचा था। एग्जिस्टिंग सिस्टम को तोड़ के नया लेके आना मुश्किल होता है, एडजस्टमेंट में यार डेफिनेटली मुश्किल होती है। बट अब देखो, छक्के पे छक्के मार रहा है जीएसटी। तो जीएसटी आगे है, इनडायरेक्ट टैक्स बोला हम कैसे पीछे रहे रेस में, तुम हमको पीछे छोड़ोगे, हम भी रुको अभी आ रहे हैं। टैक्स कलेक्शन 45% तक बढ़ गई है, फाइनेंस मिनिस्ट्री का ये बयान है। Net direct tax collection for fiscal year 2022-2023 grown over 45%, 45% तक। तो डायरेक्ट टैक्स कलेक्शन की बात करें फॉर द फाइनेंशियल ईयर, देखिए ये तीन लाख उनतालीस हजार दो सौ पच्चीस करोड़ पे है। क्या बात है भाई, तालियां। डायरेक्ट टैक्स अभी मैं बता दूंगा, परेशान मत होइए। तीन लाख उनतालीस हजार दो सौ पच्चीस करोड़। पिछले साल कितना था? दो लाख तैतीस हजार छह सौ इक्यावन करोड़, पैंतालीस परसेंट का राइज हुआ है। 16 जून आप देख लीजिए, 16 जून तक जो नेट कनेक्शन था 171% तक। क्या बात है, क्या बात है। और ये देखिए साल दर साल ना बढ़ता जा रहा है। देखिए इसका मतलब जो है शिकंजा कस रहा है, मतलब लोग इनकम टैक्स दे रहे हैं। अब इनकम टैक्स के भी बारे में बता दूंगा, लेकिन इसमें कौन-कौन से टैक्स आते हैं। इसमें सबसे पहले आपका कॉर्पोरेशन टैक्स आता है, कंपनी का। कंपनी देंगी कि नहीं? कंपनी बहुत अपना टैक्स बचा लेती है। देखो इसी में चलो मैं आपको बता देता हूं दो तरीके के टैक्स। देखो पहले दो तरीके के टैक्स, इसके बाद हम बात करेंगे। देखो कॉर्पोरेशन टैक्स एक लाख सत्तर हजार के करीब है, ठीक है, इसमें रिफंड भी शामिल है। पर्सनल इनकम टैक्स जो है और जो आपका ट्रांजैक्शन टैक्स है, सिक्योरिटी ट्रांजैक्शन टैक्स, वो एक लाख सड़सठ हजार के अड़सठ हजार के करीब है। तो आप ये समझो कि इसमें तकरीबन तीन लाख पैंतीस हजार करोड़ के आसपास जो है वो टैक्स जो है वो दिया गया है। और ये देख सकते हैं जो कलेक्शन है फिलहाल तीन लाख सत्तर हजार करोड़ तक है। तो भैया सब बहुत खुश हैं, आप भी खुश हो जाइए क्योंकि UPSC का कोर्स हमने लॉन्च कर दिया है, सेल खत्म हो रही है। फिर आप लोग मुझ पे चिल्लाओगे कि सर सेल एक्सटेंड करा दीजिए। अब हम आप सेल नहीं एक्सटेंड कराने वाले, लाइव क्लासेस शुरू होने वाली है। सबसे पहले तो ऑप्शनल कोर्स ले लो, पीएसआईआर ऑप्शनल और हिस्ट्री ऑप्शनल। बिल्कुल देर मत करो, बिल्कुल भी देर मत करो। 1 जुलाई से क्लास शुरू होगी, बहुत ही कम दामों पे आपके लिए निकाला है। ऑप्शनल अगर नहीं तैयार होगा तो UPSC IAS नहीं निकलेगा। सीधा कोर्स खरीदो, मैं बात करूंगा, मेरी पर्सनल गाइडेंस है यार, तो होने ही है तुमको, अ, सफल। अब ये देखो सबसे बेस्ट दो लाख तैतीस हजार करोड़ छह सौ एक, ये पिछले साल का था, ठीक है, इक्कीस बाईस, तीन लाख उनतालीस हजार करोड़ अभी है। डायरेक्ट टैक्स देखिए ग्रॉस ये नेट है पूरा का पूरा, ग्रॉस direct tax मतलब ये तो नेट है, ग्रॉस मतलब रिफंड भी तो दिए जाएंगे ना, तो दो लाख चौसठ हजार करोड़ के आसपास और अभी तीन लाख सत्तर हजार करोड़ के आसपास। एडवांस टैक्स पचहत्तर हजार और अभी एक लाख आ गया। टीडीएस एक लाख सत्तावन, दो लाख उनतीस। सेल्फ असेसमेंट टैक्स इतना ज्यादा, तो देख लीजिए भैया करोड़ों में कमाई हो रही है सरकार की, बहुत बढ़िया। चलिए अब हम एक एक चीज पहले डायरेक्ट और इनडायरेक्ट पे आते हैं, फिर इस पे आ जाएंगे हम, ठीक है। एक एक चीज हम देख लेते हैं, कितना ज्यादा है यार। चलो ठीक है, एडवांस टैक्स मैं चाह रहा हूं फटाक से आपको डायरेक्ट और इनडायरेक्ट बताऊं। ये तो चलिए वही सब है, ग्रोथ ऑफ 33%, तैंतीस परसेंट की ग्रोथ, हर चीज में आपको ग्रोथ ही दिखेगी। तो अब हम टैक्स पे आ जाते हैं, बस हटाओ। direct tax क्या होता है? direct tax देखिए, डायरेक्टली सरकार जो आपके ऊपर लगाएगी। देखो जो हमारा रेवेन्यू स्ट्रक्चर है, सबसे पहले अगर आप एंशिएंट हिस्ट्री में जाओ, वैदिक पीरियड में, तो वन टेंथ लगता था, दस परसेंट आपको देना पड़ता था। और अगर अभी बाद में जब मिडीवियल, फिर उसके बाद मॉडर्न में ये टैक्स जो है ना वो तीस परसेंट तक हो गया, मतलब जितना आप कमा रहे हो उसका लगभग तीस परसेंट आपको देना पड़ेगा। और ये अभी तक चलता चला आ रहा है। जैसे मेरी कंपनी है, मुझे जीएसटी पे अट्ठारह परसेंट देना है और मुझे इनकम टैक्स भी देना है, समझ रहे हो? तो मुझे जीएसटी भी देना है, इनकम टैक्स भी देना है। और बड़ी जो कॉर्पोरेशन होती है उनका तो आधा, जो समझिए फिफ्टी परसेंट जो है, हालांकि सरकार बोलती है जीएसटी आप लो पब्लिक से लो, अरे लेकिन उतना पब्लिक को मैं डिस्काउंट दे सकता था ना, वो गया तो मेरी जेब से एक तरीके से, आधा जो है वो चला जाता सरकार को। अब इसके लिए आपको टैक्स प्लानिंग की जरूरत पड़ती है। direct tax का सिंपल मतलब यह है कि अगर मान लीजिए कि आप मैकडोनल्ड्स में गए, ठीक है, आप मैकडोनल्ड्स में गए, आपने मैकडोनल्ड्स को पैसा दिया और मैकडोनल्ड्स ने फिर सरकार को पैसा दिया, यानी कि आप और सरकार के बीच में एक आदमी आ गया, एक एंटिटी आ गई, तो वो इनडायरेक्ट हो गया। लेकिन अगर आप डायरेक्टली सरकार को पैसा दे रहे हो तो direct tax हो गया। जैसे आपकी इनकम, आपकी जो भी इनकम आई सरकार डायरेक्टली उसको काट लेती है, इतना डिडक्ट कर लेगी, वो है आपका direct tax. सिंपल। अगर कोई भी एक एंटिटी बीच में आ गई तो वो हो गया इनडायरेक्ट टैक्स, समझ रहे हो? और अगर कुछ नहीं है, सीधा सरकार आपका जो भी पैसा आ रहा है सीधा टैक्स कट जा रहा है, तो वो है आपका direct tax, समझ गए? ये चीज है। ओके, अब इसीलिए बोला है कि जो बर्डन है of taxation for directly on the tax payer, income tax. अब देखिए इसमें भी आप समझिए टैक्स स्ट्रक्चर कैसा है, बहुत जरूरी है बेटा। अभी जब बहुत लोगों को ये पता ही नहीं है, आधे से ज्यादा लोग तो आईटीआर ही नहीं भरते हैं। क्यों नहीं भर रहे हो मेरे भाई? इनकम टैक्स रिटर्न्स भरते ही नहीं है लोग। तुमको पता है अगर तुम आईटीआर नहीं भर रहे हो तुमको लोन नहीं मिलेगा, तुमको बहुत सारी सरकारी सुविधाएं नहीं मिलेगी। ये पता कैसे चल रहा है इतना टैक्स आ गया? आईटीआर की बदौलत, इनकम टैक्स रिटर्न्स की बदौलत। इनकम टैक्स रिटर्न पता है कई बार क्या होता है ना, टैक्स ज्यादा भर दिया जाता है, सरकार उतना टैक्स रख लेती है और बाकी तुमको वापस कर देती है, पैसा वापस आ जाता है। लेकिन बहुत लोगों को यह पता ही नहीं है। आईटीआर जरूर भरो, जीरो आईटीआर फाइल करो। लोन वोन लेने जाओगे ना, तीन साल का आईटीआर जरूरी होता है।
और भी बहुत सारी सुविधाएं मिलती हैं। तो इनकम टैक्स रिटर्न्स हैं, ठीक है। अब देखो ये एग्जांपल है direct tax के। इनकम टैक्स, कॉर्पोरेशन टैक्स सीधा कॉर्पोरेट पे लगेगा, आपको पैसे देने हैं सरकार को, आपकी जो भी इनकम हो रही है। अब देखिए साल के एंड में होता है ये जो टैक्स है ना, वो साल के एंड में ही लिया जाता है बेसिकली। जब आप आईटीआर, अभी तो जैसे इनकम टैक्स के फॉर्म आ गए हैं, आईटीआर के फॉर्म आ गए हैं, तो अब क्या है कि जैसे आप एक मान लीजिए पर्सनल हो, ठीक है, आप एक जगह काम कर रहे हो, तो आपने आईटीआर भरा, आप फॉर्म भरोगे तो उसमें आप अपनी इनकम डालोगे कि मेरी साल की इतनी इनकम हुई, ठीक है, और उस हिसाब से आपका टैक्स बनेगा और वो टैक्स आपको सरकार को पे कर दोगे। अब अगर मान लीजिए कि सरकार देखेगी कितना टैक्स लग रहा है, जितना है तो है, उतना नहीं जो लग रहा है वो आपको वापस कर देगी, ठीक है। जैसे मान लीजिए आपने पचास हजार रुपए सरकार को दिया एज अ टैक्स, अब उतने में हो सकता है दस ही हजार में बने सरकार का, तो बाकी चालीस हजार रिफंड हो जाएंगे, ठीक, <clears throat> ठीक है। तो ये आपका इनकम टैक्स, ऐसे कॉर्पोरेशन टैक्स, ऐसे कैपिटल गेन्स टैक्स, ये सब डायरेक्टली रखते हैं। डायरेक्टली प्रॉपर्टी डायरेक्टली लगता है, कोई इन्वॉल्व नहीं होता। आपने प्रॉपर्टी खरीदी, आपको टैक्स देना है, स्टैम्प पेपर देने हैं, खरीदने हैं, आपको रजिस्ट्री करवानी है, आठ परसेंट है रजिस्ट्री, जो भी प्रॉपर्टी खरीदोगे उतने के स्टैम्प पेपर लगेंगे ही लगेंगे। तो ये सब डायरेक्ट लगता है, ठीक है। तो बर्डन आपके ऊपर आएगा, बर्डन ही खैर टैक्स तो आपको देनी ही ना, टैक्स तो देना ही पड़ेगा। तो इसीलिए ये एग्जाम्पल्स है, और इसको आप आईटीआर के थ्रू, इनकम टैक्स रिटर्न्स के थ्रू पता चलता है कि कितना टैक्स, क्योंकि इनकम टैक्स रिटर्न्स आप भरोगे तो आप अपनी जो, जो आपने कमाया है ना वो बता रहे हो सरकार को, और आपने टैक्स दे दिया एकदम साफ, सरकार भी आपको तालियां बजाएगी, ये क्या नागरिक है, इसने टैक्स दिया है। प्लस आप एकदम क्लीन हो। लेकिन बहुत लोग पैसा दबा लेते हैं, खूब पैसा दबाते हैं। अब जो लोग पैसा दबाते हैं उन पे सरकार शिकंजा कस देती है और फिर उनको डाल देती है जेल में। तो इसीलिए इनकम टैक्स पढ़ना बहुत ज्यादा जरूरी है। लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि हमारा टैक्स स्ट्रक्चर जो है ना वो मिडिल क्लास पे ही सारा भार आता है। सरकार को मिडिल क्लास के लिए सोचना पड़ेगा, बजट में मिडिल क्लास के लिए कुछ नहीं होता है, तो सरकार को ये करना पड़ेगा। अभी direct tax, ये देखिए ये direct tax सब थे, ठीक है, लेकिन ये सब आ गए हैं। इसमें आपका जीएसटी है, अब इनडायरेक्ट टैक्स सबको मिला के एक जीएसटी हो गया है, ठीक है। कस्टम ड्यूटी, एक्साइज ड्यूटी तो है ही है, ठीक है। कस्टम ड्यूटी आपकी पड़ेगी, बाहर से कुछ सामान ला रहे हो, एक्साइज ड्यूटी अगर आप कोई मैन्युफैक्चर कर, कर रहे हो ये। लेकिन पहले जो आप सर्विसेज या अगर आप कुछ बना रहे हो तो उसमें बहुत सारे टैक्स लगते थे, अब उसको सबको एक में जीएसटी होगा। अब जीएसटी आपको मंथली हर महीने फाइल करना होता है। स्लैब है जीरो, पांच, बारह, अट्ठारह, अट्ठाईस, है ना। सर्विसेज आमतौर पर अट्ठारह परसेंट के उसमें आती है। जैसे मैं ऑनलाइन सर्विसेज दे रहा हूं तो मुझे हर महीने जीएसटी भरना है। हालांकि बीस लाख तक, अगर बीस लाख के ऊपर आपकी सेल जा रही है तभी आपको जीएसटी देना पड़ेगा, मतलब पूरे साल की बता रहा हूं, तो जीएसटी नंबर आपको लेना पड़ेगा। प्लानिंग बहुत ज्यादा जरूरी है, बहुत ज्यादा।
तो सरकार को आप 18 परसेंट जीएसटी पे करते हो, जीएसटी पोर्टल पे आपने लॉगिन किया, सीए से कर लो, खुद कर लो, वैसे सीए से ही करवाना बहुत जरूरी होता है। आपने जीएसटी पे कर दिया, बढ़िया, एकदम सब बढ़िया, क्लीन। तो ये आपका इनडायरेक्ट टैक्स, ये है direct tax. अब जैसा कि मैंने आपको बताया था, पीछे चलते हैं थोड़ा, समझ गए आप, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। ये जो टैक्सेस आते जा रहे हैं, एडवांस टैक्स, अब एक एक टैक्स की बात करते हैं। एडवांस टैक्स क्या होता है? जब आपने पहले से ही टैक्स भर दिया, आपका टैक्स एक लाख बन रहा है, आपने ढाई लाख दे दिए, उतना रिफंड आ जाएगा, परेशान मत हो। आपने सरकार को पहले से ही टैक्स दे दिया, जब आप आईटीआर भरोगे ना तो सरकार खुद देखेगी एक लाख ही तो टैक्स है, डेढ़ लाख आपको रिफंड कर देगी। लेकिन एडवांस टैक्स बहुत ज्यादा जरूरी होता है, वरना आपके ऊपर पेनाल्टी भी लग सकती है। पेनाल्टी लगती है तगड़ी, अगर आपने टैक्स कुछ गड़बड़ पाया गया तो पेनाल्टी लगेगी। इसीलिए टैक्स भैया, इनकम टैक्स डिपार्टमेंट बहुत सख्त है। जीएसटी वाला तो फिर भी थोड़ा सा, लेकिन इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ना बहुत सख्त है, वो नहीं छोड़ता किसी को। ओके, तो ये चीज है, एडवांस टैक्स हो गया ये। तो इसीलिए हर तरीके के टैक्स में यहां पर वृद्धि हुई है। जीएसटी तो मंथ ऑन मंथ बढ़ता ही जा रहा है, लेकिन अब इनकम टैक्स, कॉर्पोरेशन टैक्स, सब सारे टैक्स तड़ातड़ आते जा रहे हैं। तो सरकार के लिए खुशखबरी, डिपार्टमेंट के लिए खुशखबरी और हमारे लिए भी खुशखबरी है। ठीक है, तो ये लेक्चर था, I hope आपको पसंद आया होगा और हमारे कोर्सेज को आप जरूर अवेल करें। This is Siddhant Agnihotri signing off.